Hey what's going on everybody this is AKB back with another video और आज मैं आपको बताने वाला हूँ PSR के बारे में यह क्या है कैसे आप इसे काम में ले सकते हैं और यह आपकी कब काम आएगा So let's get started PSR की मिल से आप continuous screenshots ले सकते हैं Suppose कि यह आपको एक project पिर काम करना है जहां आपको step by step screenshot लेने की जरूरत है तो आपको हर एक बार screenshot लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी इसकी मदद से आप continuous screenshot ले सकते हैं पड़े आराम से PSR को start करने के लिए सबसे पहले windows और RG को अपने keyboard में प्रेस करिए जिससे run window open हो जाएगा यहां आपको type करना है PSR और ok कर देना है ok करने के बाद आप देखें कि step recorder का window open हो गया है अब आपको start record के बटन पर click करना है और आपका हर एक step record होना start हो जाएगा जब आपके recording complete हो जाए तो stop के button पर click कर दीजिए उसके बाद recording को save करने के लिए file का नाम लिख करके save के button पर click कर दीजिए अब आप देखेंगे कि zip file बन कर तयार हो गई है उस zip file को आप extract कर लीजिए उसके बाद फिर आप internet explorer की मदद से आप उसे open कर पाएंगे आप देख सकतने कि अब मैंने इतने भी tips किये थे उस सारे record हो चुके बड़े आराम से वीडियो पसंद आए तो like किजी वीडियो को share किजी अपने दोस्तों के साथ and subscribe for more tips, tricks and technology updates and I will see you in the next one कर दो आप